Hello my dear students, इस वीडियो में class tenth a letter to God, जिसको G.L. Fuentes ने लिखा है, इसके paragraph passage based question answer को करने जा रहे हैं। अगर आपने इस चैप्टर को पढ़ा नहीं है या इसके क्वेश्चन आंसर को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पड़ी है, जाकर देख लीजिएगा। Read the following passage and answer the questions given below it. तो नीचे दिए गए पैसेज को, पैराग्राफ को पढ़ें और उसके नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखें। पैसेज है, the house the only one in the entire valley sat on the crest of a low hill. तो घर जो नीची पहाड़ी, यानी ज़्यादा ऊंचाई नहीं थी पहाड़ी की, नीची पहाड़ी की चोटी पर स्थित था, वह पूरी घाटी में, एंटायर पूरी वैली मीन्स घाटी में अकेला घर था। सैट सिचुएटेड स्थित था, on the crest of, crest means चोटी, लो हिल नीची पहाड़ी, हिल मीन्स पहाड़ी। फ्रॉम दिस हाइट, इस ऊंचाई से, वन कुड सी, कोई भी देख सकता था, द रिवर नदी को, and the field of ripe corn, और पकी हुई फसल को देख सकता था। डॉटेड विद द फ्लावर्स, फूलों से लदे हुए खेतों को देख सकता था। That always promised a good harvest, जो एक अच्छी फसल होने का वादा करते थे, सदा वादा करते थे। The only one thing the earth needed was, केवल एक चीज़ को पृथ्वी की ज़रूरत थी, वाज अ डाउनपोर, वर्षा की। डाउनपोर मीन्स वर्षा, और एटलीस्ट अ शावर, या कम से कम एक बौछार की आवश्यकता थी। शावर मीन्स बौछार। थ्रू आउट द मॉर्निंग, सुबह से, Lencho who knew his fields intimately, intimately closely नज़दीक से, जो अपने खेतों को बड़ी नज़दीकी से अच्छे से जानता था, हैड डन नथिंग, उसने कुछ नहीं किया था। नथिंग एल्स, और कुछ नहीं किया था, but to see the sky towards the north east, बल्कि आ, उत्तर पूर्व दिशा में आकाश को देखने के अलावा और कुछ नहीं किया था। आइए इस पर बेस्ड क्वेश्चन आंसर तो देखें। क्वेश्चन फर्स्ट है, where was the house located? तो घर कहाँ स्थित था? लोकेटेड, सिचुएटेड, स्थित था। Answer, the house was located on the crest of a low hill. तो एक निचली पहाड़ी, नीची पहाड़ी की चोटी पर घर स्थित था। सेकंड क्वेश्चन है, what did the field of ripe corn dotted with flowers promised? तो फूलों से लदे हुए खेत किस बात का वादा कर रहे थे? Answer, the field of corn तो डॉटेड विद फ्लावर्स, फूलों से लदे हुए फसल के खेत, प्रॉमिस अ गुड हार्वेस्ट, एक अच्छी फसल का वायदा कर रहे थे। Third question, what did the earth needed? पृथ्वी को किस चीज़ की जरूरत थी? Answer, the earth needed a downpour, पृथ्वी को एक भारी वर्षा की और एटलीस्ट अ शावर या कम से कम एक बौछार की आवश्यकता थी। Thanks for watching.